देखिए अब मैं माझी जी हमारे बुज़ूर्ग है मैं उसके नहीं कुछ कहना चाहूँ लेकिन मैं उनको सला दूँगा कि देश के पूर्ख पीम जब बाहर जाके हैं अजब इंद्रा जी के बारे में अनलो के बारे में और ट्रंप को जाकर बात करते हैं हमारी पॉलिसी सम में हम चले जाते हैं हम रूस और युक्रेन के जगरे के बीच में हम पढ़ जाते हैं इकरेन से मिलने चाहते हैं तो हमारे देश की क्या इस्तिती होता है जो अब एक सही बात उन्होंने राहूल गांधी जी ने का प्लेटफर्म तो दुनिया के ग्लोबल प्लेटफर्म है तो हमको यह समझना होगा राजनितिक और परिपक्ता से नहीं चलती है ग्लोबल प्लेटफर्म पर हम एकनोमिक ही हम चुनों की बात करना ही चाहिए चुनों में जो अहलात और परस्थिती भी और जिस तरीके से चुनों की प्रकिरिया को टाली जारे है महरास्टा को टाला बयानाट के चुनों को टाला कई बिधान सवा के चुनों को टाला जा रहा है तो आपके अनुसार हो तो चुनों हो नहीं हो तो चुनों नहीं हो तो लगातार जिस तरीके से सभी संस्थाएं प्रभावित हो रही है और जो चुनों हुआ है वो सही में फेयर नहीं हुआ है तो उन्होंने जो बात कही तो बिल्कुर सही कही है, अब मैं महाजी जी हमारे बुज़ूर्ग है, मैं उसके नहीं कुछ कहना चाहूँ, लेकिन मैं उनको सला दूगा कि देश के पुर्ग पीएम जब बाहर जाके है, अजब इंद्रा जी के बारे में, अनलो के बारे में और को जा करके बात करते हैं, हमारी पॉलिसी समाफ़ हो जाती है, हम स्रिलंका के रास्पती को यहां रखते हैं, हम इस्रा coalition जैसे देश में हम चले जाते हैं, हम रूस और युक्रेन के जगरे के बीच में हम पढ़ जाते हैं, इग्रेन से मिलने चाहते हैं, तो हमारे देश की क्या इस्तिती होता है, जो एक सही बात उन्होंने, राहूल गांदी जी ने कहा, प्रेटफर्म तो दुनिया के ग्लोबल प परिपक्ता से नहीं चलती है, ग्लोबल प्रेटफर्म पर हम एकनोमिक ही, हम चुनों की बात करना ही चाहिए, चुनों में जो अहलात और परस्थिती और जिस तरीके से चुनों की प्रकिरिया को टाली जारे हैं, महरास्टा को टाला, बयानाट के चुनों को टाला, कई तो सही में फेयर नहीं हुआ, तो उन्होंने जो बात कहीं तो बिल्कुर सही कहीं